तो आज की इस वीडियो में मेरे पास है Rocklight की तरफ से आने वाला एक बेस्ट लाइट, जो कि एक टच कंट्रोल है और ये एक studylamp है बच्चों के लिए घर में पढ़ने के लिए या फिर अपने शो पीस में रखने के लिए। ये बहुत ही बढ़िया लाइट है। ये फुल touch control है, साथ में एडजस्टेबल ये लाइट लैंप है, आप इसको एडजस्टेबल कर सकते हैं। तो हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो सबसे पहले बॉक्स पे आप ऊपर देख रहे हैं Rocklight R L double zero seventeen इसका मॉडल नंबर है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। और साथ में यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है कि ये फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप, फुल touch control, साथ में और भी बहुत सारे फीचर्स लिखे हैं। तो कोई बात नहीं, हम सबसे पहले इस बॉक्स को ओपन करते हैं। तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर देना। साथ में बॉक्स ओपन करने पर अंदर वाइट कलर की पॉलीथीन में पैक हमारी यही लैंप लाइट काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही है, एकदम सुंदर लग रही है। इस बॉक्स में और क्या है, सबसे पहले हम इसको देखते हैं फुल। तो यहाँ पर हमको एक केबल देखने को मिल जाती है जो कि टाइप यूएसबी है, माइक्रो यूएसबी केबल है। साथ में आप इसे अपने चार्जर में लगाकर चार्ज कर सकते हैं इस लैंप को। यहाँ पर आपको लैंप में पॉलीथीन को स्क्रैप अगर हटाते हैं तो पॉलीथीन स्क्रैप करने के बाद ये वाइट कलर की काफ़ी ब्यूटीफुल लैंप देखने में लग रही है और बहुत ही लाइट वेट है। उसका एक रीज़न ये भी है कि इसमें लिथियम आयन की बैटरी पड़ी हुई है, इस रीज़न है कि ये बहुत ही लाइट वेट है। यहाँ पर ऊपर एक बटन्स दी गई है इसमें पैड पर, यहाँ पर आप इसको टच करके इसको ऑन कर सकते हैं। हम सारा प्रोसेस आपको अपने वीडियो में दिखाएंगे। सबसे पहले आप इसको जो इसमें स्ट्रिप दी गई है, जो एक छोटी सी डंडी है, जहाँ पर आप इसको रोटेट कर सकते हैं। ये फुल ऑन रोटेबल, आप इसको रोटेट कर सकते हैं। पीछे की साइड अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको एक माइक्रो यूएसबी, साथ में एक लाइटनिंग देखने को मिल जाती है, जहाँ पर एक लाइट है, मिनी लाइट है, उसको चार्ज करते हैं, यहाँ पर ऑन करते हैं तो लाइट ब्लिंक होती है। सबसे पहले हम इसको पावर ऑन ऑफ करते हैं। ये पावर ऑन ऑफ एक बटन यहाँ पर दी गई है, आप देख रहे हैं ये पावर ऑन ऑफ की बटन है, जहाँ पर लिखा है ऑफ और ऑन, अभी ऑफ है। जब हम इस बटन को ऑन करेंगे यहाँ से, ये आप देख रहे हैं ऑन, तो इस बटन को ऑन करना होगा तभी हमारा टच कंट्रोल जो है वो वर्क करेगा। अब इसको हमने ऑन कर दिया है। अब सिंपली इस लाइट को हम यहाँ पर रखते हैं। अब आपको दिखाते हैं अपने कैमरे पर फोकस करके कि कैसे ये लाइट पूरी वर्क करती है। आपको पूरा प्रोसेस बहुत ही ईजिली से समझ में आएगा कि फुल touch control साथ में रोटेट ईजिली से ये जो हमारा एडजस्टेबल ब्राइटनेस है वो कैसे होता है। यहाँ पर एक बार हमने इसको पुश किया तो ये हमारी लाइट ऑन हो गई है। अब लाइट ऑन हो गई, लाइट कम ज़्यादा कैसे होगी ये भी आपको हम बताएंगे। देखिए पहले हम इसको सेट करते हैं। ये जो हमारी लाइट बटन्स है इसको केवल पुश करना होता है, ये स्टील की यहाँ पर है और इसको हम अगर घुमाएंगे राइट साइड लेफ्ट साइड तो ये कम होगा, और इसको हम राइट साइड अगर घुमाते हैं तो यहाँ पर और जो हमारी ब्राइटनेस है वो इंक्रीज़ होती है। अब यहाँ पर एक बात ये भी है कि जो हमारी ब्राइटनेस है वो हम एक बार टच करके ऑन ऑफ भी कर सकते हैं और पैड को घुमाने के बाद हम इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और that's why reason मुझे ये काफ़ी पसंद आया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो स्ट्रिप है वाइट कलर की, पूरा वाइट कॉम्बिनेशन है, काफ़ी अच्छा है। ये जो स्टील की बटन्स टाइप की ऊपर और नीचे दी गई हैं, मुझे काफ़ी पसंद आई है। और इसके अगर बैक साइड में देखिए तो यहाँ पर rock light R L double zero seventeen इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है और काफ़ी लाइट वेट है, फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, बहुत ही अच्छे से लाइट Rocklight ने वर्क किया है। पर Rocklight की वैसे तो बहुत सारी लाइट्स आती हैं, लेकिन ये एक क्वेश्चन की ज़बरदस्त लाइट आई है मार्केट में। और इसका मार्केट प्राइस भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, केवल साढ़े तीन सौ रुपये चार सौ रुपये के अराउंड आप इसको ख़रीद सकते हैं। और अगर आप ऑफलाइन खरीदते ऑनलाइन खरीदते हैं तो फिर पाँच सौ के अराउंड देखने को मिल जाएगा। तो रेट में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है ऑफलाइन और ऑनलाइन, ये आप चेक कर सकते हैं। हम आपको एक बार थ्री सिक्सटी व्यूज़ दिखाने का प्रयास करते हैं। इस तरीके की हमारी लाइट है जो कि अभी ऑफ है और इस तरीके का लुक आता है जब आप अपने रूम में रखेंगे। तो यहाँ पर हम अपने कैमरे के ऑफ कर सॉरी अपने ट्राईपोड को सेट करते हैं। अब आपको लाइट जो है चालू करके दिखाते हैं कि किस तरीके की रोशनी यहाँ पर आती है। तो यहाँ पर हमने लाइट को ऑफ किया और ऑन किया। अब यहाँ पर हम लाइट को उसकी कम करते हैं, एडजस्टेबल ब्राइटनेस है तो हम कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। कुछ इस तरीके का फेस आता है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये टच कंट्रोल है, साथ में पूरा मैट फिनिश के साथ आता है। Rock light R L double zero seventeen मुझे ये लाइट काफ़ी अच्छी लगी है, आपको कैसी लगी है आप नीचे कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये वीडियो आपको कैसी लग रही है नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। बाकी आपको किस टाइप की वीडियोस पसंद है नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं आपके लिए कोशिश करूँगा कि उसी टाइप की वीडियोस बनाकर आपको प्रोवाइड कराऊँ। और आपको मेरा कंटेंट कैसा लगता है नीचे कमेंट करके बताइए। साथ में इस वीडियो को लाइक करके शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए हम एंड करते हैं अपनी आज की वीडियो यहीं पे, तब तक के लिए बाय बाय।